सभी छात्रों को नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर की तरफ से शैक्षणिक सन 2021-22 और दिसंबर माह का असाइनमेंट नंबर पाँच कक्षा बारहवीं के लिए विषय हिंदी का असाइनमेंट आज हम करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास हो। तो करते हैं स्टार्ट। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर असाइनमेंट नंबर पाँच जो कि दिसंबर माह का आपका आ चुका है, जिसका पूर्णांक यहाँ पर बीस रहने वाला है। सिक्स क्वेश्चन है इस वीडियो में, सिक्स क्वेश्चन इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर कि समाचार माध्यमों में काम करने वाले पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं, संक्षेप में समाचार लिखिए। जहाँ अंक रहने वाला है आपका चार और शब्द सीमा रहने वाली है पिचहत्तर से सौ शब्दों में हमें यह देना है। तो करते हैं स्टार्ट। तो आंसर नंबर फर्स्ट हो जाएगा हमारा उत्तर नंबर फर्स्ट, पत्रकारिता के सामान्य प्रकार हैं यहाँ पर हमारी, जहाँ पर देखने वाले होंगे खोजी पत्रकारिता, वॉच डॉग पत्रकारिता, ऑनलाइन पत्रकारिता, प्रसारण पत्रकारिता, राय पत्रकारिता, खेल पत्रिका पत्रकारिता, व्यापार पत्रकारिता। आगे बात करते हैं इसके अंदर पत्रकारिता आधुनिक सभ्यता का एक प्रमुख व्यवसाय है, जिसमें समाचार का एकीकरण, एकत्रीकरण, लिखना, जानकारी एकत्रित करके पहुंचाना, संपादित करना और सम्यक प्रस्तुतिकरण आदि सम्मिलित है। आज के युग में पत्रकारिता के भी अनेक माध्यम हो गए हैं, जैसे अखबार, पत्रिकाएं, रेडियो, दूरदर्शन, वेब पत्रिकाएं आदि। बदलते वक्त के साथ बाजारवाद और पत्रकारिता के अंतर संबंधों में पत्रकारिता की विषय वस्तु बहुत ही शैली व्यापक परिवर्तन किए गए हैं। वर्तमान में भारतीय पत्रकारिता सरकारी गजट या नोटिफिकेशन बनकर रह गई है। लगभग इसी मीडिया संस्थान और चैनल दिन रात सरकार का गुणगान करते हैं। इस इक्कीसवीं सदी में दुनिया विज्ञान और टेक्नोलॉजी पर बात कर रही है, परंतु भारतीय मीडिया धर्म, जाति, मंदिर, मस्जिद और यथाकथित राजनीति से आगे नहीं बढ़ पा रही है। हमारा है इंटरनेट का महत्व। मेट्रो फर्स्ट है हमारा मेट्रो रेलवे, व्यापारिक उद्योग, दुकान, स्कूल, कॉलेज, शिक्षण संस्थान, एनजीओ, विश्वविद्यालय, कार्यालय, सरकारी तथा गैर सरकारी में हरा डाटा और कंप्यूटरीकृत करके बड़े स्तर पर कागज़ और कागजी कार्यवाही से बचा जा सकता है। ऐसे कार्यों में पारदर्शिता भी बढ़ेगी। सेकंड है इंटरनेट मनुष्य को विज्ञान द्वारा दिया गया एक सर्वश्रेष्ठ उपहार है। इंटरनेट अनंत संभावनाओं का साधन है। इंटरनेट के माध्यम से हम कोई भी सूचना, चित्र, वीडियो आदि दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी तक पल भेज सकते हैं। इंटरनेट के माध्यम से हम ईमेल भेज सकते हैं और प्राप्त भी कर सकते हैं। तीसरा हमारा यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर यह संदेश भेजना और प्राप्त करने का सबसे सरल और सस्ता साधन है। इंटरनेट के माध्यम से हम दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हुए अपने दोस्त तथा संबंधियों से बात कर सकते हैं। इसे इंटरनेट चैटिंग कहते हैं, जिसकी वजह से फेसबुक, व्हाट्सएप बहुत अधिक प्रसिद्ध हो गए हैं। चौथा है हमारा यहाँ पर इंटरनेट के माध्यम से हम अपने विचारों और वस्तुओं का पूरी दुनिया में प्रचार कर सकते हैं। यह विज्ञापन का सबसे सरल और प्रभावी माध्यम है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, बच्चों की एकाग्रता को कैसे बढ़ाएं? यहाँ पर आपको तीन अंकों में आपका अंक रहने वाले हैं और शब्द सीमा आपकी पचास से पिचहत्तर रहने वाली है। उत्तर नंबर हो जाएगा हमारा, बच्चों की मासूमियत और चंचलता हम सभी को लुभाती है, लेकिन ऐसा भी न हो कि बच्चों की चंचलता इतनी भी न बढ़ जाए कि पढ़ाई लिखाई पर ध्यान ही न दे पाएँ। सभी पेरेंट्स चाहते हैं कि उनका बच्चा पढ़ाई में सबसे आगे रहे, जिसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चा पूरी तरह से एकाग्र होकर पढ़ाई करे, क्योंकि एकाग्र हुए बिना अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं किया जा सकता। सफलता के लिए एकाग्रता आवश्यक है। आजकल के टेक्नोलॉजी युग में टीवी, मोबाइल, वीडियो गेम्स जैसे डिवाइस आ गए हैं जो बच्चों की विचलित करने के लिए काफ़ी हैं। इसके इससे उनका ध्यान एक जगह नहीं टिक पाता। कई बार बच्चे के तंग करने पर हम उन्हें ये चीज़ें पकड़ा देते हैं और फिर शिकायत करते हैं कि बच्चे में ना तो धैर्य है और ना ही एकाग्रता की क्षमता है। जब बच्चा एक से तीन साल का होता है तो उसके कौशल सीमित होते हैं, उसे दिखने वाली हर चीज़ नई प्रतीत होती है। इससे उसका ध्यान एक साथ अनेक चीज़ों पर होता है, वह इन चीज़ों को आसपास के वातावरण को समझने की कोशिश करता रहता है। प्रश्न नंबर चार है हमारा यहाँ पर, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हमारा एक काव्यांश दिया हुआ है जिसे हमें पढ़कर नीचे इनके प्रश्न देना है। पहला क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, क्या है हमारा काव्यांश का भाव सौंदर्य लिखिए। तो उत्तर नंबर चार हो जाएगा, प्रसंग प्रस्तुत रुबाई उर्दू के मशहूर शायर फिराक गोरखपुरी द्वारा रचित है। इसकी रुबाई में शायद इन स्थितियों का भावपूर्ण चित्रण किया गया है जब एक माँ अपने बच्चे को नहलाकर उसे कपड़े पहनाती है, है और व्याख्या, माँ बच्चे को नहलाती है, बच्चे के बालों से निर्मल जल छलक रहा है, उससे उनके बाल उलझ गए हैं। माँ बच्चों को कंघी करके सुलझाती है। जब माँ अपने बच्चों को घुटनों के बीच में लेकर उसे कपड़े पहनाती है तब बच्चा बड़े ही प्यार से माँ के साथ मुँह को देखता है। नेक्स्ट है हमारा इसमें प्रतिपादन, फिराक की रुबाई उनकी रचना गुले नगमा से अद्भुत है। रुबाई उर्दू और फारसी का एक छंद या लेखन शैली है। इनकी पहली, दूसरी और चौथी पंक्ति में लुक मिलाया जाता है और तीसरी पंक्ति स्वतंत्र होती है। इन रुबाइयों में हिंदी का एक घरेलू रूप दिखता है। इसे पढ़ने से सूरदास से वात्सल्य वर्णन की याद आती है। सार, इस रचना में कवि वात्सल्य वर्णन किया गया है। माँ अपने बच्चे को आंगन में खड़ी होकर अपने हाथों से प्यार से झुला रही है। वह इसे बार बार हवा में उछाल देती है, जिसके कारण बच्चा खिलखिलाकर हंस उठता है। वह उसे साफ पानी में नहलाती है तथा उनके उलझे हुए बालों में कंघी करती है।
प्रश्न नंबर पाँच है हमारा, दूर के ढोल सुहाने होते हैं क्योंकि उनकी कर्कशता दूर तक नहीं पहुंचती, परंतु उनकी कर्कशता समीपस्थ लोगों की कटु प्रतीत नहीं होती, क्यों? लिखिए। और अंक रहने वाला है तीन, शब्द सीमा है पचास से पिचहत्तर। उत्तर नंबर पाँच है, दूर के ढोल सुहाने होते हैं क्योंकि उनकी कर्कशता दूर तक नहीं पहुंचती। जब ढोल के पास बैठे हुए लोगों के कान के पर्दे फटते रहते हैं तब दूर किसी नदी के तट पर संध्या समय किसी दूसरे के कान में वही शब्द मधुर का संचार कर देते हैं। दूर के ढोल सुहाने होते हैं का वास्तविक अर्थ है सत्य कड़वा होता है। जब तक हमारी किसी बात वस्तु के करीब से समान नहीं होता, अंदर आया उसके बारे में सहज रूप से सरल स्वभाव से नहीं रहते सकते। हिंदू जब तक उसके करीब जाने अनुभव करने का अवसर मिलता है उसके प्रति हमारी सोच बिल्कुल विपरीत हो जाती है। अप्रैल में कड़वापन संत होते हैं, हमारे घर में एक कष्टदारी होते हैं। प्रश्न नंबर छः है, असली वस्तु है हेठ खूंटी नहीं, लेखक के ऐसा कहने का क्या आशय है? अंक रहने वाला है तीन, शब्द सीमा है हमारी पचास से पिचहत्तर। उत्तर नंबर छः है, असली वस्तु हेठ न खूंटी, यही अवस्था साहित्य रचना में भी होती है, अर्थात मन के भावों की ही असली वस्तु है, विषय अथवा शीर्ष नहीं होते। तात्पर्य यह है कि यदि हृदय में भाव एवं विचार हो तो किसी भी विषय पर लिखा जा सकता है। प्रस्तुत गद्यांश में हेड का उदाहरण मनोभावों के दिया गया है और खूंटी का विषय के लिए है। तो स्टूडेंट्स, यह था हमारा छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर की तरफ से असाइनमेंट नंबर पाँच, जो कि कक्षा बारहवीं के लिए विषय हिंदी था हमारा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। थैंक यू, धन्यवाद।